Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा एक बार फिर से आप सभी प्यारे प्यारे विद्यार्थियों का Magnet Brains Hindi में बहुत बहुत स्वागत करती हूं और स्वागत के साथ ही ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, सुरक्षित होंगे, अपने सभी कार्यों को भली भांति सही समय पर कर रहे होंगे, अपने आप का ख्याल भी रख रहे होंगे, क्योंकि आपको पता है ना कि जब हम अपने आप का ख्याल रखते हैं तभी हमारी बॉडी हमारा साथ देती है और जब शरीर स्वस्थ स्वस्थ रहता है तभी मस्तिष्क अच्छे से वर्क कर पाता है। ठीक है, सो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैग्नेट ब्रेन्स, जी हाँ, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कक्षा सातवीं से बारहवीं की online school education 100% free provide करता है और साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप मैग्नेट ब्रेन्स पर शत प्रतिशत मींस 100% फ्री देख सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और देखिए हर एक विषय के वीडियोस, वो भी बेस्ट क्वालिटी में और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। आप स्वयं देखेंगे और स्वयं पाएंगे कि यस, जो हम कह रहे हैं वह सही है, क्योंकि हम करते हैं वही कहते हैं। आप सभी का स्नेह, आप सभी का इसी तरह से विश्वास बना रहे, क्योंकि हम आपके भरोसे को कभी टूटने नहीं देंगे और हम सदा सदा आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते रहेंगे। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, किसी बात को लेकर संदेह मत कीजिएगा, डाउट मत कीजिएगा, डर मत पालिएगा। सदा के लिए है Magnet Brains free free free. Paid subscription की हम बात नहीं करेंगे, आप तो वीडियो देखिए, बस लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ताकि आप सभी स्कूल एजुकेशन के साथ साथ आगे आने वाली परीक्षाओं की तैयारी भी बहुत अच्छे से कर पाओ और जो भी आप लक्ष्य निर्धारित करके बैठे हो या आगे आने वाली, जैसे 10th में हो अभी, तो जब 10th पास कर लोगे उसके बाद किसी ना किसी स्ट्रीम में जाओगे, बायो, साइंस, मैथ्स, जो भी है, जिस भी है, कॉमर्स वगैरह, जिसमें भी आपको जाना है, तो हर एक विषय से रिलेटेड आपको आगामी स्कूल मतलब इलेवन ट्वेल्थ के वीडियोस भी प्राप्त होंगे। ठीक है, तो यहां पर हम बात करते हैं प्रतियोगी परीक्षाओं की। NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी मैग्नेट ब्रेन्स 100% फ्री दे रहा है, प्रोवाइड कर रहा है और 100% फ्री प्रोवाइड करता रहेगा। ओके, चलिए डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में लेकर आई हूं आपकी पाठ्यपुस्तिका वर्णिका का चैप्टर नंबर 3 और नाम है मां। कितनी सुंदर छवि है, आप देखिए, ध्यान से देखिए, कितनी प्यारी मां, कितना क्यूट सा बेबी गोद में है और मां का ये रूप अद्भुत है, अनुपम है, निराला है, अनोखा है। वास्तव में मां एक ऐसा शब्द है जिस पर हम क्या कहें, हम क्या लिखें। वही माँ जिसने हमें उंगली पकड़कर चलना सिखाया, जिसने 9 महीने हमें अपनी कोख में रखा, जिसने हमें खाना सिखाया, बोलना सिखाया, चलना सिखाया, सब कुछ सिखाया। ये माँ जिसकी आंचल के तले हम अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, माँ।
पंक्तियां सुनाती हूं मैं, आपने अवश्य ये गीत सुना होगा। हाँ, दुखन लागी है माँ तेरी अखियां, मेरे लिए जागी है तू सारी सारी रतियां, मेरी निंदिया पे अपनी निंदिया भी तूने वारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ। सुना है ना आपने ये गीत? तो ये जो है <clears throat> माँ कभी भी अपने सुख और दुख के बारे में नहीं सोचती। क्या कहते हैं? अपना नहीं तुझे सुख दुख कोई, अपना नहीं तुझे सुख दुख कोई, मैं मुस्काया तू मुस्काई, मैं रोया तू रोई। है ना? ये होती है माँ जो हमेशा अपने जिगर के टुकड़े के लिए दिन रात प्रार्थना करती है। ईश्वर पेटलीकर जी द्वारा रचित माँ गुजराती में लिखित एक कहानी है। कहानी क्या हकीकत है, वास्तविकता है, रियलिटी है। और ईश्वर पेटलीकर जी द्वारा रचित ये कहानी बहुत ही माँ की ममता को स्पष्ट करेगी। <clears throat> गुजराती भाषा यदि मैं आपसे कहूं, તમે કેમ છો? હમ મજામાં છો? <laughs> તમે શું ધોરણમાં ભણવું છું? मतलब कौन सी क्लास में आप पढ़ते हो? क्योंकि मैंने थोड़ी थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी सी गुजराती पढ़ी थी, ठीक है। जैसे તમે કેમ છો तो मैंने મજામાં છો, તમારું નામ શું છે? आप कह सकते हैं મારું નામ, जैसे मैं कहूँ મારું નામ લાલી છે। अपने अपने कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, સારું समझ समझ में આવું थूं, है ना, सब कुछ समझ में अच्छे से आता है। <laughs> ये गुजराती भाषा है। तो यहाँ माँ जो गुजराती की एक कहानी है उसको ईश्वर पेटलीकर जी ने लिखा है। तो इसमें इस Video में हम करेंगे सबसे पहले ईश्वर पेटलीकर जी के जीवन से संबंधित कुछ चर्चा, अर्थात जानेंगे उनका जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था और कौन-कौन सी रचनाएं उन्होंने की थी, कौन-कौन से पुरस्कारों से उन्हें पुरस्कृत किया गया था, ये सब जानेंगे हम। और साथ ही साथ जानेंगे इस कविता कहानी के बारे में। ईश्वर पेटलीकर, ईश्वर पेटलीकर वास्तविक नाम ईश्वर मोती भाई। जो भी गुजराती रहते हैं ना, उनके आगे भाई जरूर लगता है। पटेल जन्म पेटलाड के समीप पेटली ग्राम में गुजरात, 9 मई सन 1916 को इनका जन्म हुआ था। मृत्यु 22 नवंबर सन 1913 से।
हिंदी अनुवाद। अब ये गुजराती में लिखी गई कहानी है माँ, इसका अनुवाद या ट्रांसलेट किसने किया? गोपाल दास नागर। यह गुजराती भाषा के अति लोकप्रिय कथाकार हैं। श्री पेटलीकर साहित्य के अतिरिक्त सामाजिक और राजनीतिक जीवन में भी सक्रिय रहे हैं। देखो यहाँ पर क्या देख रहे हैं आप, दिखाई दे रहा है? हाँ कीर्ति, और आप सब देखो ध्यान से। माँ तो सबके लिए समान होती है, खास तौर से। हाँ हाँ हाँ, ओके ओके, मुझे ये भी बताओ कि आपके कितने भाई बहन हैं, आप घर में बड़े हो, बीच के हो या छोटे हो? तो अक्सर छोटे जो घर के रहते हैं ना, उनको ज्यादा लाड़ प्यार मिलता है, क्योंकि वो हमेशा <laughs> छोटे ही रहते हैं। अब इसका तात्पर्य ये नहीं कि माँ जो है वो बड़ों, बड़े वाले बच्चों से प्यार नहीं करती है या बीच वाले बच्चे से प्यार नहीं करती। माँ का प्यार तो सबके लिए एक सा रहता है, लेकिन love can not like a bread की टुकड़े दे दिए, इसको ज्यादा इसको कम, सबके लिए समान प्रेम करती है। तो ये जो कहानी है इसमें हम यही देखेंगे कि एक माँ है, उसके तीन बच्चे हैं, ठीक है, दो, एक बेटा है, एक और बेटी है, और सबसे छोटी जो लड़की है वो बेचारी मानसिक रूप से सही नहीं है, बहरी भी है, गूंगी भी है, मतलब सही से बोल भी नहीं पाती है, सुन भी नहीं पाती है। तो माँ का जो अधिक लाड़ और स्नेह है, इसका नाम है मंगू, मंगू पर रहता है। सब लोग कहते हैं उससे कि तुम अपनी बेटी को पागल खाने के अस्पताल में भेज दो, लेकिन माँ कहती है कि माँ की तरह क्या क्या उसका ख्याल कोई रख पाएगा? क्या अस्पताल में उसका ध्यान रखा जाएगा? ये बहुत सारे प्रश्न करती है और लोग वाग उसको समझाते हैं कि नहीं नहीं तुम भेज दो, वहां पर अच्छे से केयर होगी, मतलब परवाह होगी, और हो सकता है मंगू ठीक होकर लौट आए, क्योंकि गांव में एक और लड़की थी जो अस्पताल से लौटकर बहुत अच्छे से वापस आ गई थी। तो अब देखते हैं कि माँ अपनी प्यारी सी लाडली सी बेटी मंगू को अस्पताल भेजने के लिए राजी होती है या नहीं। ठीक है, सो प्लीज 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 शुरू से लेकर अंत तक बने रहना मेरे साथ, हाँ, स्टार्टिंग टू एंड। सुनो ध्यान से। प्रस्तुत पाठ माँ एक विचार प्रधान कहानी है। इसमें कहानीकार ने एक माँ की ममता का बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया है। माँ के लिए हर बच्चा समान और प्रिय होता है, किंतु माँ का प्रेम उस बच्चे के प्रति अधिक होता है जो सबसे छोटा होता है। मैं भी <laughs> अपने परिवार में सबसे छोटी थी, छोटी हूँ। वहां पर मम्मी के घर की बात करूं तो हम पांच भाई बहन हैं, दो बड़े भाई, फिर दो दीदियां और फिर मैं। ठीक है, तो अभी भी जब मैं जाती हूँ ना, इतनी बड़ी हो गई हूँ, लेकिन वहां मुझे सब छोटे जैसे ट्रीट करते हैं। कुछ भी यदि मैं काम करने लगूंगी तो कहेंगे अरे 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 तुम क्यों कर रही हो, वहां से आवाज आएगी देखो उस बच्ची से क्यों काम करा रहे हो। मतलब इतना अच्छा लगता है ना, बहुत अच्छा, क्योंकि जो माँ की ममता है वो तो अतुलनीय है। तो छोटे बच्चे के प्रति माँ का प्रेम अधिक होता है, किंतु माँ का प्रेम मतलब सबसे छोटे, माँ की चार संतान है, ध्यान रखना, तीन नहीं चार हैं, जिसमें दो बड़े पुत्र हैं जो शहर में नौकरी करते हैं, ठीक है, सबसे बड़े दो भाई हैं जो शहर में नौकरी करते हैं, और एक बेटी की शादी हो चुकी है और वह अपने ससुराल में है। सबसे छोटी बेटी मंगू, कहने के लिए कहने के लिए नहीं, मतलब उसकी मानसिक स्थिति सही नहीं है, तो लिखा है सबसे छोटी बेटी मंगू पागल है। लोग उसे पागलों के अस्पताल में भर्ती कराने की सलाह देते हैं, लेकिन माँ कहती है कि जिस लाड़ प्यार से माँ सेवा कर सकती है वैसा लाड़ प्यार अस्पताल में कौन करेगा, इसलिए अस्पताल में भर्ती नहीं कराती। वो नहीं कहती, वो बहुत प्यार करती है अपनी प्यारी सी बेटी से और वो अपने से उसको दूर नहीं करना चाहती। उनकी सेवा देख लोग दंग रह जाते हैं। अपनी बेटी की इतनी सेवा करती है, इतने अच्छे से उसको रखती है कि लोग दांतों तले उंगली दबाकर रह जाते हैं कि यार मतलब कितना ध्यान रखती है उसकी। जितना ध्यान माँ मंगू का रखती है उतना ना तो कमाऊ पुत्रों का और ना ही शादीशुदा पुत्री का रखा उसने, क्योंकि वो अपना ख्याल खुद रख सकते थे। उसका तात्पर्य ये नहीं है कि माँ उन बच्चों से प्रेम नहीं करती है, माँ उन बच्चों से प्यार करती है, लेकिन वो खुद भी अपना ख्याल रख सकते हैं ना, जबकि मंगू की मानसिक स्थिति ऐसी नहीं थी कि वो अपना ख्याल रख सके। लेकिन गांव की ही लड़की, अब ध्यान से सुनना, गांव की ही लड़की कुसुम जब अस्पताल से ठीक होकर वापस घर लौटती है तब माँ भी अपनी पागल पुत्री को अस्पताल भर्ती कराने को राजी हो जाती है। जब उसी गांव की लड़की एक कुसुम थी जो कि पागल खाने या अस्पताल गई थी, वहां से वो लौट आती है अच्छे से, तो माँ को लगता है हो सकता है मेरी मंगू भी ठीक हो जाए, तो वो भी अस्पताल भेजने के लिए राजी हो जाती है। लेकिन पुत्री से अलग होते ही उसकी दशा वैसी ही हो जाती है जैसे पुत्री की थी। जैसे ही उसने मंगू को भेजना तो उसकी स्थिति बहुत बुरी हो गई, मतलब वो नहीं रह पाई। कहानीकार ने इस कहानी के माध्यम से यह सिद्ध करना चाहा कि सच्चा प्रेम माँ की ममता है, जिसके प्रति अधिक ममता होती है उससे अलग होने पर उसका दिल टूट जाता है। मंगू को पागलों के अस्पताल में भर्ती कराने की सलाह लोग जब उसकी माँ को देते हैं तो वह एक ही जवाब देती है, माँ होकर सेवा नहीं कर सकती तो अस्पताल वाले क्या करेंगे। जन्मजात पागल और गूंगी मंगू को जिस तरह पालती पोसती सेवा करती, सब उसकी प्रशंसा करते थे। मंगू के अलावा माँ को तीन संतानें थी, दो पुत्र और एक और पुत्री। दोनों बेटे शहर गए थे कमान नौकरी करने और बेटी की शादी हो गई थी। उनके बाल बच्चे थे, ठीक है, शहरी हो गए थे, मतलब बच्चों के भी बाल बच्चे थे। जब सभी गांव आते तो माँ उनको भी प्यार करती, किंतु बहुओं को संतोष नहीं होता, वे जलने लगती।
जो भी उसके दोनों बेटे जो शहर में रहते थे वो कभी कभार घर में आते थे तो बहुओं को बड़ी जलन होती थी कि तुम्हारी माँ तो तुम्हारी बेटी से ही प्यार करती है, हमसे तो नहीं करती। कहती मंगू को झूठा प्यार दुलार करके माँ ने ही अधिक पागल बना दिया है। वो बहुएं कहती कि बहुत ज्यादा लाड़ दुलार करती हैं तुम्हारी माँ मंगू को, इसलिए वो पागल हो गई है, यदि उसको उसके हवाले पर छोड़ दिया जाए तो वो ठीक हो जाएगी। आदत डाली होती तो पाखाना पेशाब का तो ख्याल रखती, डांट से तो पशु भी सीख जाते हैं। बेटा भी ऐसे ही बातें सुनाते। पुत्र माँ के भाव को समझते थे इसलिए कुछ नहीं कहते थे। बेटी भी ऐसे ही कहती थी। इसी बीच कुसुम अस्पताल गई और दूसरे महीने ठीक भी हो गई। फिर भी डॉक्टरों के कहने पर एक महीना और रही। गांव आई तो सभी देखने दौड़े। अब लोग कहने लगे, माँ जी एक बार अस्पताल में मंगू को भी भर्ती करवा दो, जरूर अच्छी हो जाएगी। इस बार माँ ने विरोध नहीं किया। बड़े बेटे को चिट्ठी भिजवाई, लेकिन रात की नींद उड़ गई, मन का चैन छिन गया। अब देखिए, मंगू जो कि मानसिक रूप से सही नहीं थी, माँ उसका बहुत ध्यान रखती थी, सब कुछ खाने पीने का हर चीज का ध्यान रखा है, रखा है ना उन्होंने कि हर चीज का ध्यान माँ ही रखती थी। उसको बहुत प्यार भी करती थी। जब बेटे शहर से आते थे, बहुएं भी थी उनके तो बाल बच्चे भी थे, तो बहुएं क्या कहती, तुम्हारी माँ ने इसको पागल बनाकर रखा है, इतना लाड़ प्यार करती हैं कि कुछ भी नहीं सीख पाई वो। यदि पशु भी सीख जाते हैं कि यहाँ आपको पखाना जाना है या ये करना है, और तुम्हारी माँ ने तो इसको कुछ भी नहीं सीखने दिया, क्योंकि हर बात के लिए वो तत्पर रहती हैं। लेकिन बेटा जानते थे, क्योंकि वो बचपन से उसको देखते आ रहे थे कि उसकी स्थिति कैसी थी, तो बेटे अपनी माँ से कभी कुछ भी नहीं कहते थे। उसी गांव में एक लड़की रहती थी जिसका नाम था कुसुम। उसकी स्थिति भी कुछ मंगू जैसी जैसी ही थी, तो उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया। एक महीने में कुसुम ठीक भी हो गई, लेकिन डॉक्टरों ने कहा कि चलो एक महीना और देख लेते हैं और देख रेख में रखते हैं, उसके बाद ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ठीक है। तो वहां पर ऐसा किया। अब जब कुसुम वहां से ठीक होकर आ गई तो मां ने लोगों की बात मान ली। इस बार माँ जी ने विरोध नहीं किया और बड़े बेटे को चिट्ठी भिजवाई, लेकिन रात की नींद उड़ गई, मन का चैन छिन गया। बड़े बेटे को पहले पत्र लिखा, क्योंकि वो तो शहर में रहता था। चिट्ठी में लिखा होगा कि बेटा मैं अब मंगू को अस्पताल भेजना चाहती हूँ, इसका खर्च या जो भी कुछ कैसे करना है ये सब उसने लिखा होगा। लेकिन निर्णय तो उसने ले लिया माँ जी ने कि हाँ मैं अपनी बेटी को अस्पताल भेज दूंगी, लेकिन उसकी रातों की नींद उड़ गई। सो नहीं पा रही कि मैं मंगू के बिना कैसे रहूंगी, दिन का चैन छिन गया, कैसे रहूंगी, कैसे रहूंगी मंगू, कैसे रहेगी मंगू अस्पताल में, कुछ भी तो सौ नहीं है इसे, मतलब कुछ भी तो नहीं आता इसे। चिट्ठी पाकर बड़ा बेटा आ गया। <clears throat> जैसे ही माँ की चिट्ठी मिली बड़े बेटे को, वो आ गया गांव। मजिस्ट्रेट से जरूरी कागज तैयार करवाए। माँ को लगा कि बेटा भी मंगू से छुटकारा चाहता है तो जल्दी जल्दी करवा रहा है।
अब माँ को क्या लगा, जबकि माँ के कहने पर वो आया, लेकिन माँ को लगा कि लगता है बेटा भी अपनी बहन से छुटकारा पाना चाहता है, इसलिए सब कुछ जल्दी जल्दी करवा रहा है। आखिर जाने का दिन आ गया। एक मूवी आई थी, कौन सी थी, पागल खाने में तेरे नाम शायद थी, जिसमें पागल खाने का चित्र, और भी और भी बहुत सारी मूवीज थी, आ, सदमा थी शायद, कुछ इस तरह का चित्र प्रस्तुत किया गया था उसमें कि वो अपना ख्याल नहीं रख पाते थे, लेकिन माँ या घर वाले उसको भेजना नहीं चाहते थे और कुछ सदस्य थे जो पागल खाने भेजना चाहते थे। तो ऐसा ही हुआ। आखिरकार वो दिन आ ही गया जिस दिन मंगू को अस्पताल जाना था। उस रात माँ को नींद ही नहीं आई। जब मंगू को लेकर घर से बाहर निकलने लगी तो जैसे ब्रह्मांड का बोझ उस पर आ गया हो। उसका दिल बैठा जा रहा था कि मैं कैसे अपनी प्यारी सी बच्ची को अस्पताल भेजूं। माँ भारी कदमों से अस्पताल में दाखिल हुई। भारी कदमों से मतलब मुश्किल मुश्किल से उसके कदम आगे की तरफ बढ़ रहे थे। वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि मंगू को अस्पताल में भेजा जाए। मुलाकात का समय था। एक पागल अपने पति से लिपट गई। बोली, ये भूतनिया मुझे अच्छे कपड़े नहीं देती। उसकी परिचारिका ने हंसकर कहा, खा लो, मैं सब दूंगी। माँ को विश्वास हो गया कि ये सब लोग दयालु डॉक्टर हैं और मैट्रन हैं। मंगू का कागज देखा। बेटे ने कहा, मेरी मंगू का ठीक से ख्याल रखिएगा। मैट्रन ने कहा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। पूरा जो भी उसका रिपोर्ट देखी गई, कागज मतलब वही रिपोर्ट देखी गई कि इसको क्या क्या परेशानी है। तो भाई ने भी कहा मैट्रन से कि आप मेरी मंगू का ख्याल रखिएगा। तो उसने कहा कि आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर हम बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं। बीच में ही नहीं माँ ने कहा, बीच में ही माँ भी बोल पड़ी, बहन यह एकदम पागल है, कोई ना खिलाए तो खाती ही नहीं, टट्टी की भी सुध नहीं, रोशनी में उसे नींद नहीं आती। कहते कहते माँ रो पड़ी। माँ का हृदय भर आया। सभी लोग उसकी रुलाई से संजीदा हो गए, सब इमोशनल हो गए। मैट्रन ने कहा, धीरज रखें, यह भी कुसुम की तरह ठीक हो जाएगी। यह रात को चार पांच बार बिछावन की जांच होती है, मतलब जो भी बिछाया जाता है बिस्तर बिस्तर, उनकी चार पांच बार जांच की जाती है। आप चिंता मत कीजिएगा, आपकी बेटी का अच्छे से ध्यान रखा जाएगा। जो सोते नहीं उन्हें दवा देकर सुलाया जाता है, जो खुद नहीं खाते उन्हें मुंह में खिलाया जाता है। माँ की बेकली के आगे मैट्रन की शक्ति लुप्त हो गई। मंगू को छोड़ माँ बेटे जब बाहर आए तो दोनों के चेहरे पर शोक के बादल थे। सब दुखी थे, मतलब भाई भी बड़ा दुखी था और <laughs> माँ तो दुखी होगी ही होगी, है ना। इसलिए बड़े मतलब उदास भी थे और दोनों शोक शोक के बादल थे। मतलब शोक मतलब समझते हो, शोक का अर्थ होता है दुख, दोनों के चेहरे पर शोक के बादल थे। रास्ते भर माँ रोती रही, रात भर भी यही सोचती रही कि मंगू क्या कर रही होगी। यही स्थिति थी। इतनी ठंड में किसी ने उसे कुछ उड़ाया होगा या नहीं? सॉरी। मंगू के बिना आज माँ का बिछावन सूना लगा। बाहर बेटे को भी नींद नहीं आ रही थी। सोच रहा था, भाई था बड़ा, वो सोच रहा था कि मैं मंगू को अच्छी तरह से पालूंगा। सुबह जब चक्की की आवाज शुरू हुई तो चीख सुनाई पड़ी, दौड़ो रे दौड़ो, मेरे मंगू को मार डाला। बेटा चारपाई से उछल पड़ा। माँ मंगू की श्रेणी में मिल गई। ओ देखो जरा क्या हुआ। अब क्या हुआ, ध्यान से सुनना। इतनी ठंड में पहले माँ ये सोच रही थी कि मेरी बेटी को किसी ने खिलाया होगा या नहीं, कुछ उड़ाया होगा या नहीं, उसे नींद आई होगी या नहीं। तो माँ के साथ वो हमेशा सोती थी। माँ को उस रात नींद नहीं आई और बाहर बेटे को भी नींद नहीं आई। सोच रहा था कि मंगू को अच्छी तरह से पालूंगा। सुबह जब चक्की की आवाज शुरू हुई तो चीख सुनाई पड़ी, दौड़ो रे दौड़ो, मेरे मंगू को मार डाला। बेटा चारपाई से उछल पड़ा। माँ मंगू की श्रेणी में मिल गई थी। क्या समझ में आया आपको बताऊं? लिखा है माँ मंगू की श्रेणी में मिल गई थी। इसका तात्पर्य हुआ कि माँ अपनी बेटी से बिछड़कर माँ की हालत पागलों की भांति हो गई। एक रात भी नहीं रह पाई वो अपनी बेटी के बिना। आशा करती हूँ ये भावना प्रधान कहानी आपने बहुत अच्छे से सुनी है, समझ में जरूर आया होगा कि माँ की क्या स्थिति है। इसी प्रकार से हर कहानी, कविता और जो भी भावना प्रधान रहेंगी उनको मैं आपके समक्ष लाती रहूंगी। तो किसी प्रकार से एजुकेशन से रिलेटेड आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और सॉरी चाहूँगी मैं, थोड़ी सी इमोशनल हो गई हूँ मैं, सॉरी। हर एक क्लास के वीडियोस, हर एक विषय के वीडियोस आपको मिलेंगे मैग्नेट ब्रेन्स पर, जो कक्षा सातवीं आठवीं से लेकर बारहवीं तक की online school education 100% free provide करता है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, बैंक, इंश्योरेंस सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की वीडियोस भी शत प्रतिशत फ्री देता है। सो आपको चिंता नहीं करना है, शिक्षा से रिलेटेड बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए मैग्नेट ब्रेन से सदा के लिए। बस आप वीडियोस देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि आपका और हमारा साथ यूं ही बना रहे सदा सदा के लिए। ठीक है, सो चिंता से हो जाइए बिल्कुल मुक्त, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन से एकदम मुफ्त। ठीक है, सो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। Bye bye, thank you so much.